एवी पियस न्यूव ये बालातकार का अरोब जिस पे लगा वो कोई और नहीं भाजपा का ही उन्नाव से विधायक कुलदीप सिंग सेंगर पर लगा शिकायत करने के बाद तीन अप्रिल को पिता की बुरी तरह पिटाई की गई भाजपा के इस विधायक के गुंडो द्वारा उस पिता की जो अपनी बेटी के लिए न्याय की गोहार लगा था उसकी तीन अप्रिल को पिताई हुई कोई कारवाई तीन अप्रिल से आठ अप्रिल तक जब नहीं हुई तो हमारी बेटी जो बलातकार की शिकार है वो बेटी उत्तरपरदेश के भाजपा के मुख्यमंत्री योगी अदित्यनाज जी के घर के बाहर अपने परिवार के साथ आत्म दहा के लिए पहुँचती है लगता है कि अब पुलीस जागेगी अब सरकार जागेगी मुख्यमंत्री जागेगा बेटी बचाओ के नारे के तहट इस बेटी को और उसके परिवार को न्यायत दिलाएगा बिना ये देखते हुए कि बलातकारी कोन है लेकिन उल्टा होता ये है कि आठ तारीक को मुख्यमंत्री अवाज से इस पूरे परिवार को उठा के पुलीस टेशन ले जाया जाता है पुलीस टेशन में जहां पर भाजपा के इस आरोपी बलातकारी विधायक कुलदीब सिंग सेंगर को होना चाहिए था जेल में उसकी जगा जिस बेटी का बलातकार हुआ उसके पिता को जेल में डाल दिया थाने में जो है वो कस्टिडी में ले लिया और आज आज 9 तारीक 9 अप्रेल को पता लगता है कि पिता की पुलीस कस्टिडी में मौत हो चुकी है आप देख रहें इस देश में क्या हो रहा है बेटी बच्राओं के नारे के तहत एक पिता जिन्होंने नारा दिया जो खुद इस नारे को जुमला साबित करने पर लगे हुए हैं उन्हीं के नेताओं से हमें अपनी बेटियां बचाना मुश्किल हो रहा है इससे पहले आपने चंदीगर देखा हर्याना में भाजपा के अध्धक्ष का बेटा हमारी एक बेटी का पीछा करते हुए जेल गया और ऐसे अनेकों हैं कि सत्ता के गरूर और लालच इसमें इनकों लगता है कि इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा और ये हमारी बेटियों को यूही नोचते रहेंगे मैं उत्तरपरदेश की तमाम जनता से कहुँगी लखनव उन्नाव को कहुँगी जनता को अगर आपका खून अभी भी नहीं खोलता अपनी बेटियों की सहालत को देख कर तो आपका खून नहीं वो पानी है हम दिल्ली में बैटे हैं और मीडिया में भी इस पे पूरी उमीद कर रही हूँ जिस तरीके से अभी सार ने और सबने कहा है कि हम लोग इस पे बहुत जरूरी हो चुका है कि चर्चा हो कि देश में हमारी बेटियों को बाक्षा नहीं यह देश की बेटियों को नोचने वाले कोई और नहीं देश के भीतर बैटे हुए भाजपा के ऐसे नेता हैं जिनका नाम कुदीप सिंग सेंगर है जिसे बचाने का प्रियास उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री योगी अधित्यनाची आप कर रहे हैं अगर देश के परदान मंत्री मैं आप से कहूंगी योगी अधित्यनाची आप से कहूंगी योगी अधित्यनाची शादी की होती तो पत्नी के रूप में ही एक औरत का सम्मान क्या होता है शादी की होती योगी अदेत्ने ना जी तो आपकी भी बेटी अगर होती तो बेटी के साथ बलातकार का दर्द क्या होता है उस पिता का आप शायद समझ पाते जो आप नहीं समझ पारें देश के प्रधान मंत्री जी आपकी शादी हुई लेकिन दुख की बात है आप पिता बनने का स्वभागय प्राप नहीं कर पाए और अगर आज की बेटी भी होती और उस बेटी के साथ भगवान न करते ऐसे जगन्य अपराध होता तो उस पिता का दर्द शायद आप समझ प सिर्फ वोट के लिए खोखले नारे सुनते सुनते कान पक गई चार सालों में बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी बचाओ अब तो यह हो गया है कि बेटी कि भाजपा के बलातकारी नेताओं से बचाने की बात उट रही है अभी भी महारास्ट्रा में महारास्ट्रा में शिवा जी करके भाजपा के विधायक हैं, भाजपा के विधायक महारास्ट्रा के नाम है शिवा जी डबल मर्डर में अभी अरेस्ट हुए हैं, बहुत दबाफ के बाद कोट के आदेश के बाद भाजपा के विधायक को महारास्ट्र में अरेस्ट किया गया है, वहीं तेलंग पीटियों को न्याय नहीं देगा एक पीता अपनी बेटी की बचाने की गोहार लगाते लगाते मोत के घाट उतार दिया जाएगा तो मुझे लगता है कि आप सत्ता में बैठी सरकार जब कानून नहीं चलेगा तो यही होगा लोग कानून अपने हाथ मिलेंगे जैसे लोगा नामे हुआ है मासूम बच्ची के बालातकारी के आरोपी को भीड ने पीट-पीट के माल डाला है अब देखना होगा कि अपने आप भाजपा के इस विधायक कुलदीप सिंग सेंगर को कितनी करी सुरक्षा जैड सेक्योर्टी के अंदर कब तक कब तक जो है वो पूरा है कि उसके भाई उसके गुंडों ने जो आज खबरे आ रही है उसके पीता को पूरी तरह पीटा और उल्टा पुलीस ने इस बालातकारी विधायक भाजपा के इसको डालने की बज़ा है इसके पीता को जेल में रखा कल रात को अपनी हिरासत मिलिया अज सुबह मो कि अबने घकारी को सजा दिलाने के लिए उसका यह हर्श होगा यह साबित करना चाहते हैं हमारा गून खॉल्रा है हमारा देश की उत्तरपरदेश की सत्ता कानून वेवस्ता इतना बड़ा बहुमत देकर देश और उत्तरपरदेश के लोगों ने आपको शायद इसलिए नहीं सोपी थी कि आप हमारी बेटियों का इस तरीके से बलातकार करेंगे और उन्हें बचाएंगे अपने अपराधियों को, अपने नेताओं को आज खून खूल रहा है, मजाग बनाके रख दिया है आप लोगों ने बेटियों के जो है वो सुरक्षा को लेकर मन की बात में आप बेटी बचाओ का नारा खूकला नारा देते हैं, नैशनल ट्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो भारत सरकार का ग्रह मंत्राले ने जारी की है रिपोर्ट, पढ़िए उस रिपोर्ट को, मूपे तमाचा है आपके, केंदर में बैठी भाजपा सरकार के मूपे तमाचा है आपकी ही खुद की रिपोर्ट जो बताती है कि बेटियों के साथ घटनाय कमने हुई पिछले सार सालों में बढ़ी हैं, क्या कर रहे हैं आप, हिंदू मुसलिम, मजभ के नाम पर दलित मुसलिम को, के नाम पर क्या गंदी और नीच राजनिती कर रहे हैं आप, बेटियों के साथ बलातकार हो रहे हैं, पिता को मोत के घाट उतार दिया, शरम करिये, चुलू भर पानी में डूप बरिये, योगी अदित्यनाजी, चुलू भर पानी में, छायद खुदा ने आपकी इसलिए, आपको ना बीवी दी और ना आपको बेटी दी, क्योंकि आप अपनी बेटी को भी बचा पाते, इसलिए खुदा ने आपको बेटी नहीं दी, भगवान ने आपको योगी अतित्यनाजी, बहुत बद्दुआ निकल रही है आज, वो जो पिता चला गया, अपनी बेटी के बलातकारी को सजा दिलाने की मांग करते, करते, जिसे आप आपने हत्या कर दी मोत के घाट उतार दिया, बहुत बद्दुआई निकलेंगे आपके लिए, बहुत बद्दुआएं उस मां की जो पीछे अपनी बेटी को लेकर अपनी आई की लड़ाई को पता नहीं लड़ पाईगी या नहीं लड़ पाईगी इस विवस्था में, व आपको भुगतनी पड़ेंगे और माफी मांगेंगे, भगवान भी आपको माफ नहीं करेगा, इतना दर्द आपको मुझे लगता है मिलने वाला है, अगर आप इस तरीके से हमारी बेटियों के साथ अगर नहीं नहीं करेंगे, बलतकार का आरोब किसी और पे नहीं दायक पर लगता है, बेटी और योगी अदित्यनाजी आपके दर्वाजे पर नहाई मांगने आई और आपने बेटी और उस परिवार को उसके पिता को पुलीस के हिवाले कर दिया, और सुबह तक उस पिता की मौत हो जाती है, पुलीस कस्टिडी में, उस थाने के जितने अधिकारी थे, वहां का जितना भी पुलीस प्रसाशन था, एक एक इस मोत का जम्मेदार है, जिसकी हिरासत में राद भर वो पिता रहा, मैं उत्तरपरदेश उन्नाव लखनव के लोगों से कहूंगी, दिल्ली और देश आपकी तरफ देख रहा है, यह आपकी और हमारी ब बेटी के बलातकारी के आरोपी को कानून लोगों ने हाथ में लेकर जो है, वो माल डाला है, हम नहीं चाहते कि हिंदुस्तान में ऐसी नोबत आजे कि पिता को एक भाई को अपनी बेटी बलातकारीयों से बचाने के लिए कानून अपने हाथ में लेने पड़े, हम नहीं च इस बेटी के साथ उसके उपर, उसकी माँ उसके परिवार के उपर जो पीछे रहे हैं क्या गुजर रही होगी, खून नहीं खोलता आपका क्योंकि पानी हो चुका है, योगी अदित्यानाथ जी शरम आती है, थुकती हूँ अपर, थुकती हूँ, योगी ये बेटी अपनी म और अपने बाप पिता के साथ आपके दर्वाजे पर आई थी, कि आपका बलातकारी विधायक कुल्दीप सिंग सैंगर ने उसका गैंग रेप किया है, पुलीस एपाइयार नहीं कर रही, उसके पिता को पीटा जा रहा है, योगी अदित्यानाथ, थुकती हूँ आपके यही नर्क, यही स्वर्ग है, हाई लगेगी उस पिता की जो इस दुनिया में नहीं है, और इस मा की और इस बेटी की इसका बलातकार हुआ, और आप अपने विधायक को बचा रहे हैं, आप अपने विधायक को बचा रहे हैं, देश के प्रधान मंतरी आदर्निये नरेंद उसे मोत के घाट उतार दिया आपकी उत्तर प्रदेश की पुलीस ने लानत है आपके ऊपर खून खौल रहा है मा हूँ बेटी नहीं है एक बेटा है लेकिन ऐसे संसकार दिये है और भगवान न करे अगर ऐसी नोबत कभी भी आए भगवान न करे ऐसे संसकार अपने बेटे को दिये है अगर ऐसी नोबत भी आ गई तो पहली मा होंगी जो खुद अपने बेटे को उस कुकरम के लिए उस बेटी के बलातकार के लिए खुद मौत दे दूगी लेकिन गर्व है जिस कोक से जनम दिया उस कोक पे मुझे गर्व है कि अपने बेटे को मैंने संसकार दिये हैं मा, बहन, बेटियों को इज़त की नजर से देखने पर उसके संसकार सिखाएं हैं कि किस तरस और गर्फ करती हूँ कि मेरा बेटा महिलाओं के लिए अपनी बेटियों के लिए इज़त की नजर रखता है, उनके लिए अच्छी सोच रखता है, अच्छा नजरिया रखता है औ उनकी लिए बहुत सोचता है, उनको मदद करता है मेरा बिटा, गर्व करती हूँ, लानत है योगी अदित्यानाथ, भगवान का शुक्रिया करती हूँ, कि आपको बेटी नहीं दी, क्यों कि आप अपनी बेटी को भी बलातकार से बचा नहीं सकते थे, विशक काज आप मुख मुख्य मंत्री और नारेंद्र मोदी जी आपको आपको पिता बनने का स्वभाग्य नहीं दिया, लेकिन आपको प्रधान मंत्री योगी अतित्यानाथ को पिता बनने का स्वभाग्य नहीं दिया पर उक्तरपरदेश का मुख्य मंत्री बनाकर आपको देश का प्रधान मंत 25 साल से राजनीती में हो राजनीती विवस्था बदलने के लिए हैं अब बिदेश के बैंकों में काला धन रख लिया हो तो हम लोगों में मर्ज दिजगाडी रखी होती पता नी कितनी जमीन जयदाद मेरी भी होती लेकिन विवस्ता पर वरतन करने के लिए 25 सालों से लड़े खास्तों से महलाओं के प्रती जो है सोच और नजरिया बदलने के ल जाए जारी आपसे एक बार फिर भगवान का धन्यवाद करती हूं कि आप दोनों को पिता बनने का कम बेटी के पिता बनने का स्वभागे नहीं मिला क्योंकि वो बेटी भी जब बलातकार का शिकार होती तो आप जैसे नपंसक पिता उसे बचा नहीं सकते थे